नमस्कार और आप देखें पलपन हर्याना परदेश भर में नेकाई चुनाओं को लेकर के पोलिंग सुरू हो चुकी है पूरा दिन बारिश का मोसम बना रहा इसके बावजूद लोग सुबह साथ बजे से ही पोलिंग बूथों पर पहुंच गए थे और लोगों ने अपनी स्वेच्छा से फोटिंग की हलाकि आज सुबह से ही मोसम काफी खराब नजर आ रहा था मोसम खराब का पोलिंग पर कितना असर पड़ता है ये देखने वाली बात होगी परतेश भर में जीलों में इन चुनाओं को लेकर के माहल पूरी तरह से गरम है लोगों में उत्सा बना हुआ है इस बार नगर निकाए चुनाओ विधायक चुनाओ की त्रहीं तेजता रार बना हुआ है अलग-अलग पाल्टियों में काफी उठा फटक भी समय रही काईनों में खड़े हैं वहीं फट्यवाद में पारशत का चुनाओ लड़ रहे उमिदवार आपस में फिड़ गए थे इस दोरान एक दूसरे को वेक डाली निकालते हुए नजर भी आए एक दूसरे को मारपीट करने की भी कोशिश की गई लेकिन इस बीच में लोगों ने बीच में पढ़ करके इस मामले को छुड़वा दिया मौके पर पुलिस भी पहुँच गई थी बाद में मामला तुरंट शांत करवा दिया गया अधिकारियों से पूछा गया तो उनका कहना था कि शहर में दोफैर तक मतान करने वालों की संख्या में बड़ोतरी हो सकती है अलाकि सुबह से एक कुछ जो बड़े लोग हैं वियाईपी लोग हैं उन्होंने वोटिंग शुरू नहीं की थी सबी पार्टियों में से भी कोई बड़े नेता वोट डालने के लिए नहीं आए फिल हल सिर्शा की सांसत सुनिता दुगल का वोट भी फत्यवाद के शक्ती निगर में हैं उन्होंने भी खबर लिखे जाने तक वोट नहीं किया था कहीं की इवियम पर आधे घंटे तक जो है वोटिंग चलती रही बाद में विज में रोकना पड़ा लोगोंने कई जगे आरोप लगाया कि इवियम खराब थी कई जगे नहीं चल रही थी इसे लोगों को काफी परेशानी भी आई इस तरह से जन स्वास्ता विवयांत्री की विभाद ग्वारा बनाएगे एक बूत नमबर पंतानिस में भी इवियम में तकनीक की फाल्ट आ गया था तोहना में भी इस दोरान थोड़ा मामला गर्म हो गया था सिर्सा में भी तीन निकायों पर मत्तान सुरू किया गया था जिसमें 99 बूतों पर मत्तान सुरू हो चुका है निकाय चुनाय की पूरी अपडेट लेकर रहा आपके उस पास फिर से हाचिर होंगे आप हमारे वीडियो को लाइव एवर सब्सक्राइब जरूर कीजेगा पलपल हार्याने की खाच रिपोर्ट